Hello students, welcome back to the channel. Hope so आप सभी बहुत अच्छे होंगे। अगर आप लोग इस साल क्लास नाइन्थ में या फिर कि क्लास इलेवेंथ में स्कूल ऑफ स्पेशलाइज्ड एक्सीलेंस का एंट्रेंस एग्ज़ाम देने वाले हो या फिर कि आप लोग एंट्रेंस दे चुके हो, जैसा कि high and twenty first century skill and performing and visual art का एग्ज़ाम हो चुका है, लेकिन बाकी अभी डोमेन्स की एग्ज़ाम्स अभी पेंडिंग है, अभी उनकी डेट्स है 26, 27 और 28, इन तीन दिनों में बाकी डोमेन्स के एग्ज़ाम हो जाने हैं। आप लोगों की सबसे बड़ी क्वेरी यहाँ पे ये आ रही थी कि सर हमारा एडमिट कार्ड अभी तक नहीं आया, हमारा एग्ज़ाम जो है आने वाला है, तो एडमिट कार्ड हमारा कब आएगा। तो मैं आप लोगों को ये डाउट क्लियर आज कर दूंगा कि आप लोगों का एडमिट कार्ड कब आएगा। और सबसे बड़ी यहाँ पे बात यह है कि कई बच्चे ये सोच रहे हैं कि क्या हम अपनी तैयारी में थोड़ा सा ढील देकर काम चला सकते हैं, जैसा कि लास्ट ईयर इतने कट ऑफ पे एडमिशन हो गया था, क्या इस साल कट ऑफ हाई जाने के चांसेस है या फिर कि लो जाने के चांसेस है। तो सीधी सी बात है, इस साल कट ऑफ जो है वो हाई जाने के चांसेस है। उसके पीछे रीज़न क्या है, रीज़न को ध्यान से समझने की कोशिश करना। यहाँ पे देखिए, जैसा कि लास्ट ईयर आप लोगों को पता है कि 20 स्कूल थे और 20 स्कूलों में लगभग 2700 सीटें थी और 2700 सीटों के लिए कितने बच्चों ने अप्लाई किया था, लगभग 15000 के आसपास बच्चों ने अप्लाई किया था। तो रेशो यहाँ पे चेक करो और उसी के साथ साथ आप इस बार का रेशो निकालोगे तो इस बार सीटें ज़्यादा से ज़्यादा 2700 से लेके 4800 हो गई होंगी, क्योंकि मात्र 11 स्कूल और ऐड हुए हैं। तो मान लीजिए कि 5000 के आसपास, हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा मान लेते हैं 5000 के आसपास सीटें ऐड हुई होंगी, मतलब टोटल अब हो गई होंगी 5000 सीटें। तो यहाँ पे रीज़न क्या है, यहाँ पे इस बार जो अप्लाई करने वाले बच्चे हैं वो 60,000 बच्चे हैं। तो 60,000 बच्चे हैं, पिछली बार 15,000 बच्चे थे तो लगभग 3,000 सीटें थी, इस बार लगभग 5,000 सीटें, मतलब सीटें दुगनी हुई हैं, लेकिन जो अप्लाई करने वालों का रेशो है वो 5 गुना बढ़ा है। तो यहाँ पे कंपटीशन आप लोगों को बहुत ही तगड़ा मिलने वाला है, इसीलिए आप लोग अपनी प्रिपरेशन में बिल्कुल ढील मत देना, बहुत ही अच्छी तरीके से आप लोग प्रिपेयर करते रहना, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आनी चाहिए। सिलेबस वगैरह की वीडियो चैनल पे है, अभी भी आप लोगों के पास 7 दिन है, आप लोग 7 दिन में अपने सारे डाउट्स क्लियर कर सकते हो, ठीक है। सिलेबस की वीडियो है चैनल पे, SOSE update 2022 के नाम से प्लेलिस्ट है, आप लोग जाके उसे देख सकते हैं। बाकी बात रही आप लोगों की कि एडमिट कार्ड की, कि आप लोगों का एडमिट कार्ड कब आएगा, जितने बच्चों के एग्जाम 26, 27 और 28 को है, तो आप लोगों का एडमिट कार्ड जो है वो 23 और 24 तक लास्ट आ जाएगा, उससे ज़्यादा लेट नहीं होने वाला। तो टेंशन मत लो, आप लोग अपने एग्ज़ाम की तैयारी करो और एग्ज़ाम में क्या-क्या लेकर जाना है उन चीज़ों का ध्यान रखना। आपको अपना आधार कार्ड लेकर जाना है और उसी के साथ-साथ आप लोगों को एडमिट कार्ड जब आ जाएगा तो उसका 2 प्रिंट आउट निकलवा लेना और साथ में एक पासपोर्ट साइज फ़ोटो भी रखना। ये कुछ ज़रूरी आर्टिकल्स है जो आपको अपने साथ लेकर ही जाने हैं एग्ज़ाम सेंटर पे। बाकी और भी कोई अगर इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन होगी तो मैं आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करूंगा। All if, all of you, thank you for watching the video. Stay connected and be updated.